Hello everyone, welcome back in my YouTube channel. तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप जो है MySQL workbench का और Excel के बीच कनेक्शन बिल्ड कर सकते हैं, ताकि जो हम क्वेरीज यहाँ लिखते हैं डायरेक्टली हम अपने Excel में उनको इंपोर्ट कर पाएँ और उसके बाद हम जो है डेटा विजुअलाइज कर पाएँ, इनसाइट्स निकाल पाएँ। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। उसके लिए हमें एक odbc driver download करना होगा और ये सेम स्टेप आप जो है मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, सेम रहेगा। देखिए, पहले आपको odbc driver download करना है, क्योंकि डायरेक्ट नहीं बिल्ड होता है वो, मैंने ट्राई करके देखा था, Microsoft MySQL में हो जाता है आपका, माइक्रोसॉफ्ट वाले में, इसमें नहीं। ठीक है, तो आप odbc driver download कर लीजिए MySQL का। ठीक है, हम ये कनेक्टर डाउनलोड कर लेते हैं विंडोज़। यहाँ पे अगर आपका मैक है तो आप मैक मैक ऑप्ट कर लेना और आप अपना ये ये वाला इंस्टॉल कर लीजिए, MSI installer. No thanks, just start my download. इसको इंस्टॉल कर लेते हैं, just follow the same steps. It's been installed now. हम इसको क्लोज कर देते हैं। तो हम अपने MySQL आप अपना ओपन कर लीजिए, देन आपको मैनेज कनेक्शन, ओके, तो आपको इसमें एक कनेक्शन बिल्ड कर देना है अभी। लेट सपोज आप कुछ भी नेम डाल सकते हैं, लेट सपोज मैं अपना ही नेम एंटर कर देता हूँ। नेम सिर्फ इतना करना है आपको, अपना कनेक्शन जो है टेस्ट करके देखना है। इधर आपको अपना पासवर्ड डालना पड़ेगा जो आप ओपन करने के लिए यूज़ करते हैं। अगर आप अपना पासवर्ड भूल गए हैं तो आप आई बटन पर क्लिक करके पासवर्ड भी अपना रीसेट कर सकते हैं। Let's see, it is showing that successfully made the SQL connection. ठीक है, इसको ओके कर देते हैं हम। अब इतना होने के बाद आपको अपना स्टार्ट बटन दबाना है। ODBC ये 64 बिट वाले पर जाना है, ध्यान रखना 32 बिट पर नहीं जाना है, 64 बिट पर जाना है। देन आप सिस्टम DSN में जाइएगा, ओके, सिस्टम DSN में, फिर यहाँ से क्रिएट करना है आपको। आप इसको मत देखिए, ये मैंने पहले क्रिएट किया हुआ था दिखाने के लिए, मैंने जब कनेक्शन बिल्ड किया था अपना। तो चलिए मैं ऐड कर देता हूँ फिर से। देन आपको इस पर क्लिक करना है, ODBC 8.2 inside driver.
Then finish. Source name आपको वो डालना है जो हमने अपना MySQL में कनेक्शन नेम एंटर किया था यहाँ पे, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले अपने नाम से बनाया था, एक मुकेश नाम से क्रिएट किया था, यहाँ पर आपको याद होगा, ठीक है। तो वही सेम नेम जो है आपको इधर डाल देना है, मैंने अपना नाम यूज़ किया था, ठीक है। इतना करने के बाद आपको अपना यूज़र, जो आपका यूज़र नेम जनरली जो शो करता है पासवर्ड एंटर करते टाइम पे वो, एंड अपना पासवर्ड डाल देना है। फिर कनेक्शन को टेस्ट करना है। कनेक्शन सक्सेसफुल, इसका मतलब हमारा कनेक्शन जो है बन चुका है। अगर आपको इस रूट में प्रॉब्लम हो रही है, ये कहाँ हमें हम फाइंड करते हैं, ये मैं आपको बता देता हूँ। इसको कनेक्शन तो मैंने बिल्ड कर लिया है, इसको ओके कर देता हूँ। मैं आपको रूट बता देता हूँ, जिससे कि हमने अपना मैनेज कनेक्शन करते हैं। <clears throat> मैंने कनेक्शन नेम डाला था अपना मुकेश, टेस्ट कनेक्शन किया, ये पासवर्ड मांग रहा है। तो यहाँ पे जो ये यूज़र दे रहा है, आप देख पा रहे होंगे यूज़र रूट, जो भी आपका नेम होगा वो आपका यूज़र होगा, ठीक है। तो ये हमने क्रिएट कर लिए, तो मैं बस आपको दिखाने के लिए बता रहा था। चलिए हम चलते हैं अपने Excel पर। बुक खोल लिया, then data, get data from other sources, ठीक है। ध्यान रखना फ्रॉम अदर सोर्सेज, क्योंकि हमने एक कनेक्टर डाउनलोड की इंस्टॉल किया है अपने सिस्टम में, इस वजह से हम कर पा रहे हैं कनेक्ट फ्रॉम ODBC। सी आप यहाँ पर अपना जो कनेक्शन नेम हमने अपना workbench में क्रिएट किया था, यहाँ पर जिस नेम से भी किया था, वो आप अपना यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए। मैंने अपने नेम से किया था, ओके किया। यहाँ पर आप अपना पासवर्ड डाल दीजिए जो हमने क्रिएट किया था, वो यूज़र नेम मैंने आपको दिखाया था, और अपना password. See we have simply connected our Excel and SQL workbench without having any problem, ठीक है। ये देखिए जितने भी ये मेरे डेटाबेस क्रिएटेड हैं, इनके अंदर मेरा पूरा डिटेल आ गई। ये मेरी सारी टेबल्स क्रिएटेड हैं इसमें, जिन पर भी मैंने वर्क किया है। तो आप किसी को भी चाहो इंपोर्ट कर सकते हो। मैं मार्केटिंग टेबल डायरेक्ट ट्रांसफॉर्म कर लेता हूँ। ये मार्केटिंग टेबल मैं आपको इधर भी दिखा देता हूँ। ये देखिए जिसकी मैंने यहाँ पर ये लिख रखी है, क्रिएट कर रखा है और डेटा इंसर्ट कर रखा है। यही टेबल का डेटा मैंने अपना excel में इंपोर्ट कर लिया है। ये देखिए, ये पूरा डेटा आ गया। अब हम जो चाहे इसको वो कर सकते हैं अपना क्लोज एंड लोड करने के बाद इजीली आप इसको यूज़ कीजिए डैशबोर्ड क्रिएट करने के लिए, चार्ट क्रिएट करने के लिए, इनसाइट्स निकालने के लिए, सिंपल। तो देखिए ये पूरा डेटा आ गया हमारा, इंपोर्ट हो गया इजीली। तो guys that's the simple process that I have told you in this video. तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। चलिए ओके बाय बाय, मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में।